नमस्कार, shabd Sanchi के इस समाचार बुलेटिन में आपका स्वागत है। शुरुआत करते हैं हेडलाइन से। तिरुपति मंदिर में प्रसादम के लिए घी सप्लाई करने वाली संस्था बदली। अरविंद केजरीवाल ने जंतर मंतर पर जनता की अदालत को किया संबोधित। यूपी के कानपुर में मालगाड़ी को बेपटरी करने की रची गई साजिश। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह का लगातार दूसरे दिन जम्मू कश्मीर का दौरा। MP के आउटसोर्स कर्मचारियों का भोपाल में शक्ति प्रदर्शन। खंडवा में दूसरी शादी छिपाकर पहले पति से लेती रही भरण पोषण। rewa में घरेलू विवाद में पति ने पत्नी सहित दो बच्चों पर किया हमला, बेटे की मौत। rewa शहर की निराला नगर बंसल बस्ती में देर रात अचानक भर गया पानी। सतना में दो पक्षों का विवाद सुलझाने पहुंची पुलिस पर पथराव। शहडोल में सिविल सर्जन की शिकायत करने वाली महिला डॉक्टर का तबादला। अब खबरें जानते हैं विस्तार से। आंध्र प्रदेश के तिरुपति मंदिर में बनने वाले प्रसादम में अब नंदिनी घी का इस्तेमाल किया जा रहा है, जो कि कर्नाटक मिल्क फेडरेशन का लोकप्रिय ब्रांड है। विवाद के बीच टीडीटी ने घी सप्लाई करने का कॉन्ट्रैक्ट बदल दिया है। कंपनी के मैनेजिंग डायरेक्टर एम के जगदीश ने कहा, हमने गाड़ियों में जीपीएस सिस्टम और जियो लोकेशन डिवाइस लगाई है। इससे हमें पता चलता है कि गाड़ी कहां-कहां रुकी है, ताकि मिलावट को रोका जा सके। कंपनी को 350 टन घी की सप्लाई का ठेका मिला है। उधर आंध्र प्रदेश के डिप्टी सीएम पवन कल्याण तिरुपति लड्डू प्रसादम में जानवरों की चर्बी मिलने पर खुद को भी दोषी मान रहे हैं। उन्होंने कहा, उन्हें अफसोस है कि वह मिलावट के बारे में पहले क्यों नहीं पता लगा पाए। इसके प्रायश्चित के लिए वह 11 दिनों का उपवास करेंगे। आम आदमी पार्टी के संयोजक अरविंद केजरीवाल ने जंतर मंतर पर जनता की अदालत कार्यक्रम को संबोधित किया। दिल्ली CM पद से इस्तीफे के बाद केजरीवाल का यह पहला संबोधन है। दिल्ली शराब नीति केस में 13 सितंबर को जमानत पर बाहर आने के बाद केजरीवाल ने 17 सितंबर को CM पद से इस्तीफा दे दिया था। उन्होंने कहा था कि अब वो जनता की अदालत में जाएंगे। कार्यक्रम में दिल्ली की नई मुख्यमंत्री आतिशी भी शामिल हुई। आप विधायक दिलीप पांडे ने कहा, हमें पूरा भरोसा है कि जनता की अदालत में दिल्ली के लोग कहेंगे कि मेरा केजरीवाल ईमानदार है।
ये झाड़ू अब चुनाव चिन्ह नहीं है, ये झाड़ू चुनाव चिन्ह नहीं है आम आदमी पार्टी का, ये झाड़ू आस्था का प्रतीक है। जब एक आदमी वोट डालने जाता है और झाड़ू का बटन दबाता है तो अपनी आंख बंद करके पहले भगवान का नाम लेता है। झाड़ू का बटन दबाता है तो मन में सोचता है कि मैं ईमानदारी का बटन दबा रहा हूँ। झाड़ू का बटन दबाता है तो वह ये सोचता है कि मैं एक ईमानदार सरकार बनाने का बटन दबा रहा हूँ। इस झाड़ू।
का बटन तभी दबाना अगर आपको लगे केजरीवाल ईमानदार है, नहीं तो इस झाड़ू का बटन मत दबाना दोस्तों। भारत माता की।
यूपी के कानपुर में प्रेमपुर स्टेशन के पास जेटीटी एंड गुड्स ट्रेन को बेपटरी करने की साजिश रची गई। ट्रैक पर एक छोटा सिलेंडर रखा मिला। रविवार सुबह करीब 6 बजे लूप लाइन पर लोको पायलट ने सिलेंडर देखते ही इमरजेंसी ब्रेक लगाकर ट्रेन को सिलेंडर से 10 फीट पहले ही रोक दिया। बता दें कि देश में ट्रेन को बेपटरी करने की यह संतावन दिन में बाईसवीं कोशिश है। बीएसएफ ने रविवार को जम्मू कश्मीर के रायसपुरा में बॉर्डर पर घुसपैठ की कोशिश को नाकाम कर दिया। जवानों को हथियार और गोला बारूद भी मिले। बीएसएफ के मुताबिक शनिवार और रविवार की रात जवानों ने अंधेरे का फायदा उठाकर सीमा पार से आ रहे घुसपैठियों की संदिग्ध हरकत देखी। जवानों ने लाइट मशीन गन से फायरिंग की, जिसमें आतंकी हथियार छोड़कर भाग गया। आज सुबह इलाके की तलाशी ली जा रही है, जिसमें एक एके असॉल्ट राइफल, दो मैगजीन सत्रह राउंड और दो पिस्तौल, चार मैगजीन बीस राउंड बरामद किए गए।
रात को करीब ग्यारह बज के सवा ग्यारह से ग्यारह बीस के बीच में जो फेंस और बॉर्डर के बीच में पाकिस्तान की तरफ जो एक धान का खेत है आगे, उसके अंदर कुछ क्रॉलिंग की हरकत जो हमारा ड्यूटी पॉइंट है बॉर्डर के साथ साथ सब लगे हुए हैं, तो वो अलर्ट थे। उन्होंने देखा कि कुछ चावल के खेत में हरकत हो रही है, तो इमीडिएटली अलर्ट जो ट्रूप्स थे उसमें फायर किया गया और फायर करने के बाद में जो हरकत है वो नज़र नहीं आई, क्योंकि चावल का खेत करीब ढाई तीन फीट ऊंची फसल है उसके अंदर, और लेकिन पूरा एरिया उसको निगरानी में रखा गया। और सुबह जब सर्च किया तो एक बैग मिला जिसके अंदर हथियार और एमनीशन बरामद हुआ, जिसमें एक ए के फोर्टी सेवन राइफल है, दो मैगज़ीन करीब सत्रह राउंड हैं उसके अंदर, और इसी प्रकार से दो पिस्टल हैं, दोनों फॉरेन मेड हैं, और उसमें भी चार मैगज़ीन और करीब बीस राउंड मिले। तो ये बहुत ही अच्छा ऑपरेशन है जिसमें एक इन्फिल्ट्रेशन बिड की गई है पाकिस्तान की तरफ से, जिसको कि अलर्ट ट्रुप्स ने मुस्तैदी से उसको नाकामयाब किया और बहुत अच्छी रिकवरी की।
देश में हो रही रेल घटना को लेकर भोपाल में पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने कहा कि देश में जो कानून व्यवस्था चल रही है वह पूरी तरह से चौपट है, इसलिए एंटी सोशल एलिमेंट इसका फायदा उठा रहे हैं। वहीं चार राज्यों के विधानसभा चुनाव को लेकर उन्होंने कहा कि चारों राज्य में कांग्रेस की स्थिति अच्छी है। महाराष्ट्र, हरियाणा, जम्मू कश्मीर और झारखंड में बीजेपी को जनता घर में बैठाएगी।
देखिए, देश की, देश में जो चल रहा है कानून व्यवस्था चौपट है और आज जो एंटी सोशल एलिमेंट्स हैं इसका फायदा उठा रहे।
सर, क्या भारत की आर्थिक गतिविधियों को चुनाव का क्या होगा? वहीं जम्मू कश्मीर के दौरे पर।
महाराष्ट्र चुनाव में हमारी स्थिति बहुत अच्छी है और चारों जगह हरियाणा, जम्मू कश्मीर, महाराष्ट्र और झारखंड में बीजेपी को देश की जनता घर बिठाएगी।
केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह आज लगातार दूसरे दिन जम्मू कश्मीर के दौरे पर हैं। नौशेरा में चुनाव प्रचार के दौरान उन्होंने कहा, फारूक अब्दुल्ला चाहते हैं कि हम आतंकवाद को लेकर पाकिस्तान से बातचीत करें। आतंकवाद खत्म होने तक हम पाकिस्तान से बातचीत के पक्ष में नहीं हैं।
मुझे बताओ, धारा 370 गई, अच्छा हुआ या बुरा हुआ? अरे जोर से बोलो, अच्छा हुआ या बुरा हुआ? ये फारूक अब्दुल्ला कहते हैं हम धारा 370 वापिस लाएंगे। अरे अब्दुल्ला साहब, तीन पीढ़ियां चली गई और तीन ला दो, अब धारा 370 कोई वापिस नहीं ला सकता। रैना ने कहा यहां हमने बंकर बनाए, अच्छा ही किया भाई, बना दिए बंकर, कभी कभार काम आएंगे। मगर मैं कहकर जाता हूं, बंकर की जरूरत नहीं पड़ेगी, किसी की ताकत नहीं है गोली चलाने की। और अगर गलती से भी वहां से गोली आई तो गोली का जवाब गोले से दिया जाएगा, गोले से दिया।
मध्य प्रदेश के सरकारी विभागों, अर्ध सरकारी संस्थानों में काम कर रहे आउटसोर्स कर्मचारियों ने भोपाल के नीलम पार्क में अपनी मांगों को लेकर प्रदर्शन किया। संयुक्त कर्मचारी मोर्चा के अध्यक्ष वासुदेव शर्मा का कहना है कि सरकार ने पिछले 15-20 सालों से तृतीय और चतुर्थ श्रेणी की सारी भर्तियां खत्म कर दी हैं। सरकारी सेक्टर का 80% निजीकरण हो गया है। निजी कंपनियों को ठेके पर दे दिया गया है। इनमें कंप्यूटर ऑपरेटर, सुरक्षा गार्ड जैसे कर्मचारियों को न्यूनतम वेतन तक नहीं मिलता। नौकरी में कोई सुरक्षा नहीं है। न्यूनतम वेतन 21,000 होना चाहिए। इन सारे कर्मचारियों को नौकरी में सुरक्षा देना चाहिए। एक लघु कैडर बनाकर इनका भविष्य सुधारा जा सकता है। इसमें सरकार पर कोई आर्थिक बोझ नहीं आएगा।
जो हमें दो हजार दिया जा रहा है तो हम भोजन नहीं कर पा रहे हो।
अ, सर आज आप लोग प्रदर्शन कर रहे हैं, क्या कारण है, क्या मांगे हैं आप लोगों की?
देखिए, मध्य प्रदेश के सभी चौवन विभागों में, सरकारी विभागों में हमारा क्लास फोर और क्लास थ्री काम करता है। स्कूलों में, छात्रावासों में, पंचायतों में, वल्लभ भवन में, मंत्रालय, संचालनालय में, इस दसियों लाख है। इसे इसकी न तो नौकरी में सुरक्षा है और न इन्हें सम्मानजनक वेतन मिलता है, न्यूनतम वेतन भी नहीं मिलता है। हमारे पंचायतों में चौकीदार, पंप ऑपरेटर, सफाई कर्मी है, उनको दो हज़ार, ढाई हज़ार, तीन हज़ार मिलते हैं। स्कूलों, छात्रावासों में जो अंशकालीन कर्मचारी है, दैनिक मजदूरी वाले कर्मचारी है, भृत्य हैं, चौकीदार हैं, उनको चार हज़ार, पाँच हज़ार मिलते हैं। दस साल से पंद्रह साल से उनके वेतन में एक बढ़ोतरी हुई है। इसी तरीके से हमारा आउटसोर्स कर्मचारी है स्वास्थ्य विभाग में पाँच हज़ार छः हज़ार रुपये देते हैं, जबकि सरकार का जो न्यूनतम वेतन है वो ग्यारह हज़ार आठ सौ है, जो सरकार खुद तय करती है। वो कहती है कि हम अपने कर्मचारियों को ये वेतन देंगे, लेकिन दुर्भाग्य की बात है कि मध्य प्रदेश के सरकारी विभागों में ही काम करने वाले लोगों को ये नहीं मिल रहा है। आज हम कामगार क्रांति आंदोलन के जरिए सरकार से ये कहने आए हैं कि आपने जो तय किया है कम से कम वो तो इन सब लोगों को दे दीजिए। इतनी सी हमारी छोटी सी मांग है और इस मांग को उठाने के लिए भी हमको महीनों से जद्दोजहद करनी पड़ी। दो सितंबर को हमने अनुमति का पत्र लगाया, हमको अनुमति नहीं दी गई। रात को नौ बजे हमसे कहा गया कि नीलम पार्क में आप बैठिए, तब हमारे लोग आए और हमारे जिलों में बहुत सारे लोगों को इनने रोक लिया है, आने नहीं दिया। यहाँ आप देख सकते हैं पुलिस की कितनी बड़ी व्यवस्था है। तो हम एक ऐसे मुद्दे को लेके आए हैं, उस मुद्दे से सरकार डर रही है। नहीं, हमारा आंदोलन चल रहा है, हम लोग यहाँ बैठे हुए हैं। हम लोग कह रहे हैं कि श्रम मंत्री जो मजदूरों कर्मचारियों के बारे में बात करते हैं, अभी श्रम विभाग की समीक्षा हुई, उनने कर्मचारी और के बारे में एक शब्द नहीं बोला। हम श्रम मंत्री जी से मिलने के बाद और मिलने के लिए हम यहाँ बैठे हुए हैं और जब तक उनसे मुलाकात नहीं होती हम बैठे रहेंगे। हमारे लोग यहाँ बैठने के लिए तैयार रहेंगे।
खंडवा के कुटुंब न्यायालय ने अपने ही आदेश को पलट दिया। पहले जिस महिला को पति से भरण पोषण का हक दिलाया, अब उसी से वो हक छीन लिया गया। दरअसल जो पति हर महीने गुजारा भत्ता दे रहा था, उसे पता चला कि पत्नी ने दूसरी शादी कर ली है। सबूत के आधार पर कोर्ट ने भरण पोषण के प्रकरण को निरस्त कर दिया। कोर्ट ने कहा, बगैर सूचना दिए लगातार पति से गुजारा भत्ता लेना और बिना तलाक के दूसरी शादी करना भी अपराध है। rewa शहर के सिटी कोतवाली थाना क्षेत्र के पंजाब नेशनल बैंक के एटीएम में घुसकर जमकर तोड़फोड़ करने वाले आरोपी को पुलिस ने दो महीने की तलाश के बाद गिरफ्तार कर लिया है। घटना 14 जुलाई की रात की है। मामले में बैंक के मैनेजर ने 15 जुलाई को थाने में एफआईआर दर्ज कराई थी। चोर ने एटीएम बूथ में तोड़फोड़ कर एटीएम से कैश चोरी करने की कोशिश की थी, लेकिन अपने प्रयास में कामयाब नहीं हो सका। वहीं पूरी घटना एटीएम बूथ में लगे सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई। थाना प्रभारी जेपी पटेल ने बताया कि आरोपी शंकर कोल बैकुंठपुर थाना क्षेत्र के चौरा सतहरा टोला का रहने वाला है। आरोपी को गिरफ्तार कर न्यायालय में पेश कर दिया गया है। rewa शहर के निराला नगर बंसल बस्ती में शनिवार की रात अचानक पानी भर गया। बस्ती के पास से गुजर रहा नाला अचानक ओवरफ्लो हो गया और नाले का पानी बस्ती में घुस गया, जिससे अफरा तफरी मच गई। आलम यह था कि झोपड़पट्टी नुमा इस बस्ती में लोग वैसे भी नरकीय जीवन जी रहे हैं, ऐसे में गंदा पानी भर जाने से सोना तो दूर, खाना बनाने और खाने तक के लिए बस्ती वालों को परेशान होना पड़ रहा है। सूचना मिलने पर रविवार की सुबह नगर निगम की टीम ने जेसीबी से नाला साफ कर पानी निकासी की जगह बना दी है। rewa जिले में घरेलू विवाद में पति ने धारदार हथियार से पत्नी सहित दो बच्चों पर हमला कर दिया, जिससे बेटे की मौके पर मौत हो गई, जबकि पत्नी और एक बच्चा गंभीर रूप से घायल है, जिन्हें एसजीएमएच rewa में उपचार के लिए भर्ती कराया गया है। घटना की सूचना मिलते ही मौके पर पुलिस पहुंच गई, आरोपी को गिरफ्तार कर लिया। घटना ढबौरा थाना क्षेत्र के छिपिया गांव की है। शनिवार देर रात हुई इस वारदात के बाद गांव में अफरा तफरी का माहौल निर्मित हो गया। सतना के धारकुंडी थाना इलाके में दो पक्षों के बीच चल रहे विवाद के दौरान पुलिस पर हमला कर दिया गया। पथराव में एक पुलिसकर्मी घायल हो गया, उसे देर रात सतना जिला अस्पताल लाया गया। मामले में दोनों पक्षों के बीच मुकदमा दर्ज कर पुलिस के हमलावर की तलाश की जा रही है। शहडोल जिला अस्पताल के सिविल सर्जन की शिकायत करने वाले डॉक्टर का तबादला कर दिया गया है। इस संबंध में स्वास्थ्य संचालनालय भोपाल ने आदेश जारी किया है। महिला चिकित्सक का ट्रांसफर शहडोल से कटनी जिले के बजराघोगढ़ तक कर दिया गया है। शहडोल कलेक्टर ने ही महिला डॉक्टर से मिली शिकायत के बाद जांच समिति का गठन किया था, लेकिन जांच रिपोर्ट आने से पहले ही महिला डॉक्टर का तबादला कर दिया गया, जो कि चर्चा का विषय बना हुआ है। बात करें मौसम की तो मध्य प्रदेश में इस साल मानसून उम्मीदों पर खरा उतरा है। भोपाल, ग्वालियर समेत प्रदेश के 38 जिलों में सामान्य बारिश का कोटा फुल हो गया है। यहाँ 100 प्रतिशत से एक प्रतिशत तक बारिश हो चुकी है। श्योपुर ऐसा जिला है जहां दो गुना यानी कि अंठानवे प्रतिशत ज्यादा बारिश हो चुकी है। वहीं इंदौर, उज्जैन और rewa पिछड़े हुए हैं। rewa में सबसे कम बारिश हुई है। रविवार को भोपाल समेत प्रदेश के अधिकतर जिलों में धूप खिली है। मौसम वैज्ञानिक के मुताबिक 23 सितंबर से लो प्रेशर एरिया की एक्टिविटी देखने को मिलेगी। इसके बाद बारिश का दौर शुरू हो जाएगा, जो सितंबर के आखिरी सप्ताह तक बना रहेगा। इससे पूरा प्रदेश एक बार फिर भीगेगा। इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। कल फिर मिलेंगे नई खबरों के साथ। जुड़े रहिए shabd sanchi से। धन्यवाद।